अगर आप उड़ नहीं सकते तो दौड़े, अगर आप दौड़ नहीं सकते तो चलें, अगर आप चल नहीं सकते तो रेंगें, लेकिन हमेशा निरंतर आगे बढ़ने का प्रयास करते रहें। तो इन्हीं बातों के साथ आइए हम आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो मेरा नाम है अमित और स्वागत करता हूं आपको अपने YouTube channel public coaching centre में। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि यहाँ पे Class 10th का साइंस का प्रिपरेशन कराया जा रहा है। तो आज हम लेकर आए हैं चैप्टर 2, जिसका नाम है अम्ल क्षारक एवं लवण का Part 2 वीडियो। तो Part 1 वीडियो डाला गया है, अपलोड किया जा चुका है चैनल पे। और अभी तक चैप्टर 6 जो कि है Life Process, उसका भी वीडियो अपलोड किया जा चुका है, आप उसे भी देख सकते हैं। और इसका जो फर्स्ट चैप्टर है Rasaynik Abhikiriya एवं समीकरण, इसका भी वीडियो डाला जा चुका है, तो आप इसे ज़रूर देखिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबका A to Z link दिया जा चुका है, ठीक है। तो आइए आज की क्लास को हम करते हैं स्टार्ट। तो दिया है चैप्टर नंबर 2 है अम्ल क्षारक एवं लवण का Part 2 वीडियो, Part 1 डाला जा चुका है, ठीक है। तो इसमें हम देखेंगे आज इंडिकेटर्स के बारे में, जिसको बोलते हैं सूचक। तो सूचक पहले क्या होता है इसको हम समझते हैं। दिया कि सूचक किसी दिए गए विलयन में अम्ल या क्षारक की उपस्थिति को प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। क्या करता है, किसी दिए गए या कोई भी विलयन हो उसमें क्षारक कितना है, अम्ल कितना है, उसका उपस्थिति को प्रदर्शित करता है, यानी कि इंडिकेट करता है कितना मतलब अम्ल है और कितना क्षारक है। इंडिकेटर्स नाम से ही स्पष्ट है, सूचक यानी कि सूचना देगा। अम्लीय या क्षारकीय माध्यम में बदल जाती है, जो इसका रंग होता है, ठीक है। सूचक का है कि जो अम्ल एवं क्षारक का जो विलयन रहेगा उसमें उपस्थिति का उसका दर्शाएगा, और उसका जो रंग और गंध होता है वो क्षारकीय माध्यम में तथा अम्लीय माध्यम में चेंज कर देता है। अब सूचक देखते हैं कि सूचक कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। तो देखिए सूचक 3 प्रकार के होते हैं, आप नोट कर कीजिएगा, नोट करने के लिए आपको टाइम मिलेगा, अभी आप चुपचाप देखिए, ठीक है। तो एक नंबर में आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया है प्राकृतिक सूचक, ठीक है। एक नंबर में क्या दिया है, प्राकृतिक सूचक। एक दिया है कृत्रिम सूचक, जिसको संश्लेषित सूचक भी कहते हैं। एक दिया है गंधीय सूचक। अब समझते हैं एक एक करके, ये 1 2 3 जो मेरे पास हैं वो तीनों में से तीनों क्या क्या हैं? जो प्राकृतिक सूचक होते हैं ये पौधों में पाए जाते हैं। ये स्टेप आपको याद रखने हैं। ये जो हैं प्राकृतिक सूचक ये पौधों में पाए जाते हैं, और ये कृत्रिम सूचक ये रासायनिक पदार्थ हैं। ठीक है, ये क्या है? केमिकल मैटर है। गंधीय सूचक इन पदार्थों की गंध अम्लीय क्षारकों में बदल जाती है। अब एक एक करके तीनों का एग्जाम्पल समझते हैं। तो जैसे दिया है कि प्राकृतिक सूचक जो होता है लिटमस और हल्दी, इस टाइप का पदार्थ हो गया। और जो कृत्रिम सूचक होगा वो मेंथिल ऑरेंज जिसको कहते हैं, ये हो गया कृत्रिम सूचक, संश्लेषित सूचक ये हो गया। और गंधीय सूचक इन पदार्थों की गंध अम्लीय क्षार के माध्यम में बदल जाता है। तो ये कौन कौन होता है? प्याज, लौंग का तेल इत्यादि। ठीक है, तो जैसा कि अभी मैंने बताया आपको सूचक के बारे में, तो सूचक के बारे में आप मतलब अपने हिसाब से क्लियर इसको नोट डाउन कीजिएगा। अभी हम जस्ट आपको टाइम देते हैं। तो फ्रेंड्स आगे आइए देखते हैं कि अम्ल और क्षारक जो होता है, अम्ल और क्षारक का जो रासायनिक गुण केमिकल क्वालिटीज है उसको देखते हैं। तो सबसे पहले धातु के साथ क्या कराएंगे, अभिक्रिया कराते हैं। तो मेरे पास दो है, एक अम्ल है एक क्षारक है। सबसे पहले अम्ल से कराते हैं। जब अम्ल किसी धातु से अभिक्रिया करता है, ठीक है, तो क्या मिलता है हमें? लवण और प्लस में हाइड्रोजन मुक्त होता है। ठीक है, उसके बाद दूसरा है क्षारक। क्षार यहाँ पे अम्ल के साथ क्या करेंगे, अम्ल प्लस अगर धातु से अभिक्रिया कराएंगे तो हमें मिलेगा लवण और एक मिलेगा हाइड्रोजन जो मुक्त होता है। और क्या हुआ, एक दूसरा है क्षारक और उस पर धातु से अभिक्रिया उससे कराएंगे तो क्या होगा, यहाँ लवण मिलेगा प्लस हाइड्रोजन, यानी कि फॉर्मूला हमेशा सेम है, यहाँ पे अम्ल और यहाँ पे क्षारक कराएंगे तो लवण और हाइड्रोजन ही मिलेगा। एक एक एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं इसको, आप अलग पार्ट में बांट लीजिएगा, एक ही मत समझिएगा। दिया है HCl, ठीक है, Zn यानी कि हाइड्रोजन क्लोराइड, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल दिया है यहाँ पे, ये Acid हो गया, और Zn zinc जो है कि धातु हो गया। अब जिंक क्लोराइड हमको लवण मिला और H2 hydrogen मुक्त हो रहा है। संतुलित करने पर 2HCl हो जाएगा, ZnCl2 plus H2। अब आगे देखते हैं क्षारक के साथ, ठीक है, तो क्षारक के साथ वही क्षार का कोई एक एग्जांपल लेंगे, NaOH sodium hydroxide plus यही जो धातु था मेरा अम्ल के साथ जिसे कराते हैं उसी का सेम अभिक्रिया कराते हैं जिंक से, तो क्या हमें मिलता है, सोडियम जिंक ऑक्साइड मिलता है। ठीक है, सोडियम जिंक ऑक्साइड मिलता है और हाइड्रोजन मुक्त होता है। तो सेम प्रोसेस है, इसे भी संतुलित करेंगे तो क्या हो जाएगा, 2NaOH plus Zn से मिलेगा Na2ZnO3 इक्विजे। उसके बाद तो फ्रेंड्स मेरा एक और क्वेश्चन है जो अक्सर एग्जाम में पूछता है, वो है कि उदासीनीकरण जो रिएक्शन है वो क्या होता है। तो इसका उत्तर हम समझते हैं कि इसमें कुछ है नहीं ज़्यादा, जो अम्ल और जो अम्ल और क्षारक है एक साथ अभिक्रिया करे और हमें क्या दे, लवण दे और प्लस में H2O यानी कि जल दे, तो उसे हम कहते हैं उदासीनीकरण अभिक्रिया। ठीक है, तो आइए इसे समझते हैं एक डेफिनेशन की मदद से। अम्ल एवं क्षारक के एक साथ परस्पर यानी कि एक दूसरे होता है, एक साथ का मतलब ही परस्पर होता है, अभिक्रिया जिसके फलस्वरूप हमें लवण व जल प्राप्त होते हैं उसे हम उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। इसका एग्जाम्पल आप समझिएगा कि एक अम्ल होना चाहिए, एक क्षारक होना चाहिए। तो NaOH sodium hydroxide मेरे पास क्षारक हो गया और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एक अम्ल हो गया था। क्षारक और अम्ल से हम अभिक्रिया कराते हैं तो क्या मिलता है, सोडियम क्लोराइड मिलता है, जो कि एक सोडियम क्लोराइड salt हो गया, लवण हो गया, नमक हो गया, और H2O जल मिलता है। तो आप सिंपल एकदम एग्जाम्पल इसको समझिएगा और इससे रिलेटेड आपको एक भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और एक लाइक ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि बहुत मेहनत कर रहा हूँ आप लोगों के लिए। ठीक है, तो आइए इसके आगे जो मेरा टॉपिक है उसे समझते हैं, इसी वीडियो में बने रहिए। तो फ्रेंड्स, आगे का मेरा टॉपिक है कि अम्लों के साथ धात्विक ऑक्साइड अभिक्रिया। उसके बाद इसी में एक मेरा दूसरा टॉपिक रहेगा कि क्षारकों के साथ अधात्विक ऑक्साइड की अभिक्रिया। तो आइए समझते हैं अम्लों के साथ अधात्विक ऑक्साइडों की अभिक्रिया। तो क्या होता है कि जो धात्विक ऑक्साइड होता है उससे अगर हम अम्ल से अभिक्रिया कराते हैं तो क्या बनता है, लवण और जल बनता है। ये लगभग जो होता है रिएक्शन का फॉर्मूला है लगभग सेम है, सब में लवण और जल ही बन रहा है। इसका एग्जाम्पल समझिएगा। मान लीजिए कोई हम धात्विक ऑक्साइड लिए, कौन, कॉपर ऑक्साइड लिए, कॉपर धातु है, ऑक्साइड ले लिए, ठीक है, तो कॉपर ऑक्साइड लिए, उससे हाइड्रोक्लोरिक अम्ल लिए और प्लस में लवण क्या होता है, खनिज लवण जो भी है, salt CuCl यानी कि कॉपर क्लोराइड लिए, प्लस में H2O निकला। कॉपर ऑक्साइड प्लस हाइड्रोक्लोरिक अम्ल मिलकर क्या बनाता है, कॉपर क्लोराइड प्लस H2O बनाता है, H2O निकलता है। ठीक है, तो क्या होता है कि इसके जो कलर होता है उसमें चेंजिंग आ जाता है। कॉपर क्लोराइड के बनने के बाद विलयन जो होता है, ये तो विलयन हो जाएगा ना, तो विलयन का रंग क्या हो जाएगा, ब्लू कलर हो जाएगा, ब्लू कलर हो जाता है। अब जो इसका प्रकृति रहेगा कि ये प्रकृति जो है कि अम्लीय रहेगा या क्षारकीय, तो प्रकृति क्या है कि क्षारकीय रहेगा। क्यों क्षारकीय रहेगा, क्योंकि जो उत्पाद बन रहा है उसमें खनिज और हमको ये लवण और जल मिल रहा है, इसलिए इसका प्रकृति जो है क्षारकीय रहेगा।
आगे समझते हैं, दूसरा था ये फर्स्ट था अम्ल के साथ धात्विक ऑक्साइडों की अभिक्रिया, एक था क्षारों के साथ अधात्विक ऑक्साइडों की अभिक्रिया। तो क्षार समझते हैं, एक क्षार रहेगा उसके साथ अधात्विक ऑक्साइड से अभिक्रिया कराते हैं। अब देखिए क्या होता है आगे, अधात्विक ऑक्साइड लेते हैं CO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड, प्लस में कैल्शियम हाइड्रोक्साइड लेते हैं, क्षारक है। अब ये दोनों जब अभिक्रिया करेंगे आपस में तो क्या बनेगा, कैल्शियम कार्बोनेट बनेगा, प्लस में H2O निकलेगा। ठीक है, कि कैसे कैसे किए, कार्बन डाइऑक्साइड, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और क्या बना, कैल्शियम कार्बोनेट प्लस H2O जल। अब जो इसका प्रकृति था वो क्षारकीय था, क्योंकि अम्ल के साथ धात्विक ऑक्साइड के साथ, मतलब कि अम्ल जो है धातु के साथ अभिक्रिया कर रहा था। अब इसमें क्या है कि क्षार रहेगा और अधात्विक ऑक्साइड यानी कि जो धातु नहीं है उससे रिएक्शन करेगा, तो इसका प्रकृति जो है क्या हो जाएगा, अम्लीय हो जाएगा। और इसमें क्या होता है कि जो इसके रिएक्शन के बाद जो विद्युत धारा होती है, सुचालक विद्युत धारा का चालन करने लगता है, विद्युत धारा का चालन करता है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही। अब अगला वीडियो है उसमें बताएंगे पीएच मान, विरंजक चूर्ण, प्लास्टर ऑफ पेरिस, ये जो भी है इसके बारे में एक ही पार्ट वीडियो बनेगा। और आप वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो वीडियो कैसा लगा आज का ये क्लास सिंपल क्लास है, चैप्टर ज़्यादा वास्ट नहीं है, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। बने रहिए चैनल के साथ। Thank you, thanks for watching.